नमस्कार, आपका Abhay Study में स्वागत है। आज हम लोग पढ़ेंगे eduteria का सामान्य अध्ययन, जिसमें 5000 आपको बहुविकल्पीय प्रश्न का एक बुक बनाया गया है। उसमें 100 सेट दिए गए हैं, एक सेट में 50 प्रश्न हैं। आज हम लोग दो सेट को मिलाकर इसमें पढ़ेंगे 100 प्रश्न और 3 और 4 इसमें सेट रहेगा और इसमें आपको डिस्कशन के साथ बताएंगे। और इसमें ध्यान रखें कि पीसीएस, bssc, आपको एसएससी, रेलवे, बैंकिंग सभी एग्जाम के दृष्टिकोण से यह जो बुक है अति महत्वपूर्ण है। किसी विशेष परीक्षा को ध्यान में रखकर नहीं बनाया गया है, यह सभी परीक्षा के दृष्टिकोण से बनाया गया है और यह NCERT Sar sangrah पर आधारित है और इसमें स्मरणीय तथ्य भी हर सेट के बाद में दिए गए हैं। तो चलिए हम लोग इसकी शुरुआत करते हैं। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, वीडियो को निश्चित रूप से लाइक कमेंट कीजिएगा, अगर अच्छा लगे तो दोस्तों के पास भी आप शेयर कीजिएगा। तो चलिए इसमें पहले प्रश्न को देखते हैं, आपको भी चयन करते चलना है। निम्नलिखित में से कौन सा सहायक संधि की विशेषता नहीं है? तो सहायक संधि की जो विशेषता नहीं है आपको, तो देशी रियासतों की आंतरिक शासन कंपनी के अधीन होगी, यह विशेषता नहीं है। तो कौन है? तो देशी रियासतों को एक ब्रिटिश रेजिमेंट में रखना होता है, यह सहायक संधि के अंतर्गत। उसके बाद देशी रियासतों की विदेश नीति कंपनी के अधीन होगी, यह भी सही है। और कंपनी की सेना का खर्च रियासत उठाएगी, यह भी सही है। और सहायक संधि का जो भारत में सबसे पहले प्रयोग किया वह डुप्ले ने प्रयोग किया। किसने? डुप्ले। और सहायक संधि जो है गवर्नर जनरल जो था आपको लॉर्ड वेलेजली ने लाया। अब इसमें नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से किस समाचार पत्र पर वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट के तहत कार्रवाई की गई? तो इसमें की गई थी आपको भारत मिहिर समाचार पत्र पर। और वर्नाक्यूलर प्रेस जो एक्ट है 1878 में लॉर्ड लिटन के द्वारा लाया गया था। यह क्यों लाया गया था कि जो भी अंग्रेज के विरुद्ध समाचार पत्रों में छापता था उसकी संपत्ति और मालिक को, संपत्ति को जब्त कर लिया जाएगा और मालिक को जेल भेज दिया जाएगा। सबसे पहले आपको वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट से बचने के लिए जो अमृत बाजार पत्रिका है रातों रात अपनी जो भाषा है बंगाली से अंग्रेजी में कर लिया। बंगाली से क्या कर लिया? अंग्रेजी में। और इसको समाचार पत्र पर से फिर प्रतिबंध आगे चल के आपको लॉर्ड रिपन ने हटा दिया, लॉर्ड रिपन ने हटा दिया। इंडिपेंडेंस नामक समाचार पत्र किस किनके द्वारा प्रकाशित या संपादित किया गया था? इंडिपेंडेंस तो सभी जानते हैं, यह किया गया था मोतीलाल नेहरू के द्वारा। तो ऑप्शन हो जाएगा इसमें बी। बाल हत्या प्रथा किस प्रेसिडेंसी में अधिक थी? तो बाल हत्या प्रथा जो है आपको बंगाल प्रेसिडेंसी में अधिक थी। रेशमी रुमाल षड्यंत्र किससे संबंधित है? तो रेशमी रुमाल षड्यंत्र जो है आपको मौलवी उबैदुल्लाह सिंधी से संबंधित है। अफगानिस्तान के क्षेत्र में एक जो है कि रे, मतलब कि रेशमी रुमाल पर यानी रेशम के रुमाल पर जो है इस प्रकार का एक विशेष, विशेष प्रकार का जो उसमें एक वक्तव्य दिया गया था, इसीलिए चर्चित रहा। यह अफगानिस्तान से संबंधित है रेशमी रुमाल षड्यंत्र।
अब नेक्स्ट देखिए, असहयोग आंदोलन के लिए प्रस्ताव किस कांग्रेस अधिवेशन में पारित किया गया था? तो यह पारित किया गया था आपको नागपुर अधिवेशन, आपको 1920 में पारित किया गया था। नागपुर अधिवेशन 1920 में पारित किया गया था। निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से और 20 से चला 22 तक चौरा चौरी कांड के बाद जो 5 फरवरी 1922 को चौरा चौरी कांड हुई थी, जिसमें कई सिपाहियों को जला दिया गया था थाने में, तो उसी के बाद महात्मा गांधी ने बंद कर दिए थे। निम्नलिखित में कौन पारिस्थितिकी तंत्र के विषय में सही नहीं है? तो पारिस्थितिकी तंत्र के विषय में आपको सही नहीं चयन करना है। तो यह एक बंद तंत्र होता है, यह सही नहीं है। तो सही है, इसकी अपनी उत्पादकता होती है। यह एक प्राकृतिक संसाधन तंत्र होता है, सही है। यह एक कार्यशील इकाई है, सही है। और पारिस्थितिकी तंत्र का प्रयोग जो है सबसे पहले 1935 में एजी टॉन्सले के द्वारा किया गया था। और पारिस्थितिकी का, केवल पारिस्थितिकी का प्रयोग जो है रीटर के द्वारा किया गया था, पारिस्थितिकी पारिस्थितिकी शब्द का। और भारतीय पारिस्थितिकी तंत्र के जो जनक हैं वो कहे जाते हैं आपको रामदेव मिश्रा को, रामदेव मिश्रा को, इसको आपको ध्यान रखना है। अब नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन प्रसिद्ध जैविक हॉट स्पॉट है? तो जैविक जो हॉट स्पॉट हैं आपको भी ध्यान रखना है पश्चिमी घाट। तो भारत में जो है चार जैविक हॉट स्पॉट हैं, भारत में आपको चार जैविक हॉट स्पॉट हैं। तो कौन है? तो पहले यह पश्चिमी घाट हो जाएगा, फिर उसके बाद आपको <clears throat> यह भाग हो जाएगा, इस तरह करके जो पूर्वी हिमालय है, उत्तर पूर्वी हिमालय यह हो जाएगा। फिर उसके बाद आपको सुंडालैंड हो जाएगा, सुंडालैंड, और इधर म्यांमार हो जाएगा। भारत में हॉट स्पॉट स्थल चार हैं। किस चक्र के संचालन में सौर विकिरण की महत्वपूर्ण भूमिका होती है? तो वह होती है आपको ध्यान रखेंगे जल चक्र में। तो ऑप्शन हो जाएगा इसमें बी, क्योंकि वाष्प होकर पुनः वहीं जल वर्षा करती है। गौतम बुद्ध ने संघ में भिक्षुणी यानी कि स्त्री के प्रवेश की अनुमति कहाँ दी थी? तो यह दिया गया था आपको वैशाली में। और वैशाली में सबसे पहले जो है आम्रपाली, आम्रपाली जो थी राज घराने की जो एक मतलब कि राजतंत्र की ए, नर्तकी थी। क्या थी? नर्तकी थी। इन्हीं को सबसे पहले इसमें वैशाली में गौतम बुद्ध ने संघ में भिक्षुणी के रूप में दिया, वैशाली में आम्रपाली। अब नेक्स्ट देखिए, भारत के किस क्षेत्र में सर्वाधिक दैनिक तापांतर पाया जाता है? तो यह पाया जाता है आपको मरुस्थलीय क्षेत्र राजस्थान में। दैनिक तापांतर का मतलब होता है दिन के तापमान में बालू में तापमान बढ़ जाता है और रात में घट जाता है, तो दोनों के बीच के अंतर को तापांतर कहा जाता है। तीन जनवरी को उपसौर की घटना होती है, तो तीन जनवरी को जो उपसौर की घटना होती है आपको भी चयन करना है। तो इस दिन पृथ्वी सूर्य की दूरी सबसे न्यूनतम होती है और इसको कहा जाता है उपसौर को पेरीहिलियन कहा जाता है। क्या कहा जाता है? पेरीहिलियन। और जो अपसौर की घटना होती है, अपसौर की, उसको कहा जाता है अपेहेलियन। क्या कहा जाता है? अपेहेलियन। यह आपको चार जुलाई को होता है, जो कि सूर्य की पृथ्वी से दूरी क्या होती है कि अधिकतम होती है। चार जुलाई को अधिकतम होती है, तीन जनवरी को न्यूनतम होती है। उपसौर को कहा जाता है पेरीहिलियन और अपसौर को कहा जाता है अपेहेलियन। अब नेक्स्ट देखिए, कौन सी भूकंप तरंगें सबसे अधिक विनाशकारी होती है? तो सबसे अधिक जो विनाशकारी होती है इसमें ध्यान रखेंगे एल तरंगे सबसे अधिक विनाशकारी होती है। और एल तरंगे की जो गति होती है आपको डेढ़ से तीन किलोमीटर प्रति सेकंड की गति होती है और इसका जो होता है आठ किलोमीटर प्रति सेकंड होता है और इसका जो है आपको तीन से साढ़े चार किलोमीटर होता है। तीन से साढ़े चार किलोमीटर सबसे विनाशकारी, इसे सतही तरंग भी कहा जाता है। निम्नलिखित में से कौन सुमेलित है? तो सुमेलित है आपको ध्यान रखेंगे कि मैगिनोट रेखा जो है फ्रांस और जर्मनी के बीच में है, यह सुमेलित है। और रेड क्लिफ रेखा जो है भारत और पाकिस्तान के बीच में है, यह इसका निर्धारण जो है आपको उन्नीस सौ सैंतालीस में किया गया था। और डुरंड रेखा जो है भारत और अफगानिस्तान के बीच में, भारत और अफगानिस्तान के, और इसका निर्धारण जो है आपको अठारह सौ छियानवे में किया गया था। और हिंडनबर्ग रेखा है जो आपको ध्यान रखेंगे, हिंडनबर्ग रेखा जर्मनी और पोलैंड के बीच में है। कहाँ है हिंडनबर्ग रेखा? जो है जर्मनी और पोलैंड के बीच में है हिंडनबर्ग रेखा। निम्नलिखित में से कौन सी पर्वत श्रृंखला सबसे लंबी है? तो सभी जानते हैं कि एंडीज जो पर्वत श्रृंखला है सबसे लंबी श्रृंखला है, यह बहत्तर सौ किलोमीटर है और यह आपको दक्षिण अमेरिका महाद्वीप में स्थित है, दक्षिण अमेरिका महाद्वीप में स्थित है। और ध्यान रखेंगे कि दुनिया की जितनी भी लंबी लंबी पर्वत श्रृंखला है वह सब आपको वलित पर्वत के उदाहरण है। वलित पर्वत के उदाहरण जैसे कि हिमालय वलित पर्वत है एशिया में है, आल्प्स यूरोप में है, रॉकी जो है उत्तरी अमेरिका में है और एंडीज जो है आपको दक्षिण अमेरिका में है। उसमें भी ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप में ग्रेट डिवाइडिंग जो रेंज है वह भी वलित पर्वत का उदाहरण है। यह सभी जो है महाद्वीपों के सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला हैं। अब नेक्स्ट देखिए, किस अधिनियम द्वारा केंद्रीय बजट को राज्यों के बजट से अलग कर दिया गया? तो यह अलग कर दिया गया आपको ध्यान रखना है भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस के द्वारा। निम्नलिखित में से किस योजना के आधार पर संविधान सभा का गठन हुआ था? तो संविधान सभा का जो गठन हुआ था आपको कैबिनेट मिशन योजना, ऑप्शन हो जाएगा इसमें ए, कैबिनेट मिशन योजना की संविधान सभा का गठन हुआ था आपको नौ दिसंबर, नौ दिसंबर आपको उन्नीस सौ छियालीस में हुआ था। उस समय अस्थायी अध्यक्ष जो थे सच्चिदानंद सिन्हा को बनाया गया था और ग्यारह दिसंबर को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को अस्थायी अध्यक्ष बनाया गया। अंतरिम सरकार के गठन की घोषणा कब की गई थी? तो अंतरिम सरकार के गठन की घोषणा आपको 24 अगस्त उन्नीस सौ छियालीस को की गई थी। आपको भी गेस करते रहना है, इस तरह से आपका अच्छा खासा रिवीजन भी हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? इसमें कह रहा है कि कौन सा कथन सही है। तो जब राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू हो तो संसद को संबंधित राज्य के लिए राज्य सूची पर कानून बनाने की शक्ति प्राप्त हो जाती है, यह बात सही है और अनुच्छेद दो सौ उनचास के तहत यह शक्ति प्राप्त हो जाती है। राष्ट्रपति शासन के उपरांत भी संसद द्वारा बनाया गया कानून प्रभावी रहता है, तो यह भी सही है। तो इस तरह से ऑप्शन हो जाएगा इसमें सी।
अब नेक्स्ट देखिए, अनुच्छेद चौवन का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? तो अनुच्छेद चौवन का जो संबंध है आपको राष्ट्रपति के निर्वाचन से है। और इसमें ध्यान रखेंगे कि राष्ट्रपति का जो शपथ है अनुच्छेद आपको साठ में है और क्षमादान की जो शक्ति है आपको अनुच्छेद बहत्तर में है। और राष्ट्रपति जो अध्यादेश जारी करते हैं अनुच्छेद तेईस के तहत जारी करते हैं। और राष्ट्रपति जो है सुप्रीम कोर्ट से कोई मार्गदर्शन कानून का जब भाषा संदिग्ध हो तो मांग सकते हैं, अनुच्छेद एक सौ तैंतालीस के तहत मांग सकते हैं। और राष्ट्रपति जो है संविधान के अनुच्छेद बारह में है, ए, बावन में है। और राष्ट्रपति में संघ की कार्यपालिका शक्ति होगी अनुच्छेद तिरपन में। <coughs> अब नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित कथनों में से कौन गलत है? इसमें आपको गलत का चयन करना है। तो ध्यान रखें कि राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष या सदस्यों के वेतन भत्ता राज्य के संचित निधि से दिया जाता है, जबकि पेंशन भारत के संचित निधि से दिया जाता है। यह क्या है? गलत है। तो राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्यों और अध्यक्षों की नियुक्ति राज्यपाल द्वारा की जाती है, सही है, लेकिन राज्यपाल द्वारा हटाया नहीं जाता है, इस बात को भी ध्यान रखना है। राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष और सदस्य का कार्यकाल कार्यकाल के बाद को पुनः नियुक्त नहीं किया जा सकता, नहीं किया जा सकता है। हाँ, पुनः नियुक्त नहीं किया जा सकता, यह अभी क्या है? सही है। राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्यों और अध्यक्षों को उसके पद से हटाने की शक्ति राज्यपाल के पास नहीं है, यह भी सही है। इस किसके पास है? यह राष्ट्रपति के पास है। अब नेक्स्ट देखिए, वित्त आयोग के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो वित्त आयोग पहले ध्यान रखना है कि संविधान के अनुच्छेद दो सौ अस्सी में वित्त आयोग है और इसमें आपको विचार करना है, कह रहा है कि कौन कथन गलत है, तो इसमें गलत का चयन करना है। तो वित्त आयोग में एक अध्यक्ष पद और दो सदस्य होते हैं, नहीं, अनुच्छेद दो सौ अस्सी वन के तहत इसमें क्या होते हैं कि एक अध्यक्ष होते हैं और चार सदस्य होते हैं, तो कुल कितना होते हैं? पाँच होते हैं दो सौ अस्सी वन के तहत। तो यह क्या है? आपको गलत है। फिर उसके बाद इनकी पुनर्नियुक्ति नहीं हो सकती, नहीं, इनकी पुनर्नियुक्ति हो सकती है। तो इस तरह से ऑप्शन हो जाएगा बी सही, लेकिन यह है गलत। इसका कार्यकाल राष्ट्रपति के आदेश के तहत तय होता है, यानी कि राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत, प्रसाद पर्यंत का तात्पर्य होता है इच्छा अनुसार। अब नेक्स्ट देखिए, निम्न में से कौन आरबीआई की मौद्रिक नीति के मात्रात्मक उपकरण है? तो आरबीआई के मौद्रिक नीति के जो मात्रात्मक उपकरण हैं तो वैधानिक तरलता अनुपात है, नगद आरक्षित अनुपात है और खुले बाजार की क्रियाएं हैं। तो ऑप्शन हो जाएगा इसमें डी। और आरबीआई की स्थापना कब होती है? उन्नीस सौ पैंतीस में। राष्ट्रीयकरण इसका होता है उनचास में। प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना का मुख्य उद्देश्य है, इसका जो मुख्य उद्देश्य है आपको भी चयन करना है, तो खाद्य प्रसंस्करण को बढ़ावा देना, तो ऑप्शन हो जाएगा इसमें सी। अब नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी समिति एफ आर बी एम अधिनियम से संबंधित है? तो यह संबंधित समिति है आपको एन के सिंह समिति, ऑप्शन हो जाएगा इसमें डी, यानी कि एन के नंद कुमार, नंद किशोर का हो जाएगा नंद किशोर सिंह, नंद किशोर सिंह जो कि पंद्रहवें वित्त आयोग के क्या है अध्यक्ष हैं। इनका कार्यकाल बीस से लेकर पच्चीस तक के लिए है। अब नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा संस्थान न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी कि एमएसपी के बारे में भारत सरकार को सिफारिश करता है? तो यह सिफारिश किया जाता है, आपको ध्यान रखना है, कृषि लागत एवं मूल्य आयोग के द्वारा। तो ऑप्शन हो जाएगा सी, नाबार्ड। तो नाबार्ड का जो स्थापना होता है उन्नीस सौ बयासी में होता है शिवरामन समिति के सिफारिश पर। और नीति आयोग की स्थापना जो है आपको एक जनवरी दो हज़ार पंद्रह को होता है नीति आयोग की स्थापना। इसके अध्यक्ष जो होते हैं प्रधानमंत्री होते हैं। अब नेक्स्ट देखिए, सीताध्यक्ष का संबंध था, तो सीताध्यक्ष का जो संबंध है भूमि कर से, वह भी मौर्य प्रशासन में। कहाँ? मौर्य प्रशासन में। अब नेक्स्ट देखिए, कमिश्नर के क्षेत्रीय इतिहास का सजीव वर्णन मिलता है, तो कमिश्नर के क्षेत्रीय इतिहास का सजीव वर्णन मिलता है राजतरंगिणी में, कश्मीर होगा। कश्मीर के क्षेत्रीय इतिहास का सजीव वर्णन मिलता है तो राजतरंगिणी में। राजतरंगिणी के लेखक कौन है? तो यह कल्हण लेखक हैं। और इसमें कश्मीर के जितने भी युद्ध और राजा का है वर्णन राजतरंगिणी में प्राप्त होता है। सिजदा पैबोस प्रथा की शुरुआत निम्न में से किसकी, किसने की? तो यह किया गया था आपको बलबन द्वारा। सिजदा जो पैबोस होता है, सिजदा यानी कि झुकाना और पैबोस का मतलब पैरों को चूमना होता था, बलबन ने लागू किया था। बलबन ने लौह और रक्त की नीति भी लागू किया था। उतबी कौन था? तो उतबी जो थे आपको ध्यान रखना है एक इतिहासकार थे, महमूद गजनवी के एक इतिहासकार थे उतबी। शेर शाह के बारे में कौन सा कथन असत्य है? तो असत्य कथन का इसमें आप चयन करिए। तो शेर शाह का मकबरा दिल्ली में नहीं, शेर शाह का मकबरा जो है आपको सासाराम में है, एक तालाब के बीच में, इस तरह से तालाब के बीच में टीला पर है सासाराम में। तो इसमें इसको भी पढ़ लीजिए सत्य वाला। शेर शाह ने बिलग्राम युद्ध कब हुआ था? उन्नीस सौ चालीस में विजय के बाद द्वितीय अफगान राज्य की स्थापना की और इसका जो शासनकाल था उन्नीस सौ चालीस से लेके पैंतालीस तक था। पैंतालीस में जो है कालिंजर पर युद्ध करते समय उक्का नामक अग्नेयास्त्र चला रहा था, जिससे इसकी मतलब गोले से टकरा कर मृत्यु हो गई थी। शेर शाह ने उपज का आपको एक बटा तीन या तैंतीस प्रतिशत भाग कर के रूप में निर्धारित किया, यह सही है। शेर शाह के द्वारा भूमि की पैमाइश हेतु सन की डंडी सिकंदरी गज का प्रयोग किया, यह भी सही है। किस प्रसिद्ध शासक के द्वारा आमुक्त माल्यद लिखी गई थी? तो आमुक्त माल्यद जो लिखी गई थी आपको भी ध्यान रखना है कृष्णदेव राय के द्वारा, ऑप्शन हो जाएगा सी। दिल्ली सल्तनत के सभी सुल्तानों में सर्वाधिक समय तक शासन निम्नलिखित में से किसने किया? तो सर्वाधिक समय तक जो शासन है आपको बहलोल लोदी ने किया, ऑप्शन हो जाएगा इसमें ए। अब नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ केंद्रक में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है? तो सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है आपको प्रोटीन। और केंद्रक की जो खोजकर्ता थे अठारह सौ इकतीस में रॉबर्ट ब्राउन ने किया था। किसने किया था? आपको रॉबर्ट ब्राउन ने किया था केंद्रक की खोज। प्रकाश संश्लेषण की प्रकाशिक अभिक्रियाएं क्लोरोप्लास्ट में कहाँ संपन्न होती है? तो यह संपन्न होती है ग्रेना में, तो ऑप्शन हो जाएगा इसमें ए। हेलोफाइट क्या है? तो हेलोफाइट जो नमकीन क्षेत्रों में वनस्पति उगती है वही हेलोफाइट होता है। तो इसमें आपको इस तरह से ऑप्शन हो जाएगा ए, वे पौधे जो लवणों वाली मिट्टी में उगते हैं, लवणों का मतलब नमकीन क्षेत्रों में, तो वह हेलोफाइट होता है। ऑप्शन हो जाएगा इसमें डी। अब नेक्स्ट देखिए, निम्न में कौन सा टेस्ट एड्स के लिए किया जाता है? एड्स का मतलब होता है एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम होता है, इसका भी फुल फॉर्म याद रखना है। तो इसमें किया जाता है पीसीआर टेस्ट। इसे मुख्य रूप से तो एलिसा किया जाता है, लेकिन और भी टेस्ट हैं, पीसीआर टेस्ट है और सी डी फोर है, सी डी फोर। तो इस तरह से ऑप्शन हो जाएगा इसमें एक तीन चार, तो ऑप्शन हो जाएगा इसमें डी। अब नेक्स्ट देखिए, निम्न में कौन सा रुधिर वर्ग के रुधिर प्लाज्मा में कोई एंटीबॉडी नहीं होता है? तो कोई एंटीबॉडी नहीं होता है आपको ए बी में कोई एंटीबॉडी नहीं होता है। अब नेक्स्ट देखिए, ट्रिपल वैक्सीन डीपीटी में कौन सा एक नहीं होता है? तो डी का मतलब हो गया आपको डिप्थीरिया, पी का मतलब हो गया पर्टुसिस और टी का मतलब हो गया टेटनस। तो डीपीटी तब कौन बचा शेष? तो यह नहीं होता है, तो ऑप्शन हो जाएगा इसमें बी, यानी कि डीपीटी डिप्थीरिया पर्टुसिस टिटनस के लिए टीका लगाया जाता है, ट्रिपल वैक्सीन, यानी तीन काम में यह काम करता है यह वैक्सीन। अल्फा कण का द्रव्यमान हीलियम के एक अणु के बराबर होता है, इसके आवेश किसके बराबर होते हैं? तो इसके जो आवेश होते हैं दो प्रोटॉनों के बराबर होते हैं, ऑप्शन हो जाएगा इसमें सी। अब नेक्स्ट देखिए, न्यूटन के किस गतिकी नियम से, न्यूटन की किस गति की नियम से बल का व्यंजक प्राप्त होता है? तो बल का जो व्यंजक प्राप्त होता है द्वितीय गति के नियम से। सिलिकॉन, जर्मेनियम, कार्बन आदि पदार्थों की प्रतिरोधकता ताप बढ़ने पर क्या होती है? तो ताप बढ़ने पर जो इसकी प्रतिरोधकता होती है बढ़ती है। निम्न में किस तत्व का सर्वाधिक समस्थानिक होता है? तो समस्थानिक जो है आपको ध्यान रखना है पोलोनियम का होता है सब सर्वाधिक समस्थानिक, तो ऑप्शन हो जाएगा इसमें डी। दो सौ दस के लगभग में आपको दो सौ दस से भी ज़्यादा होता है इसका। हाइड्रोजन को जलाने से क्या बनेगा? तो हाइड्रोजन को जलाने से पानी बनेगा, ऑप्शन हो जाएगा इसमें ए। ग्रेफिन होता है, तो ग्रेफिन जो होता है कार्बन का नैनो प्रतिरूप होता है, ऑप्शन हो जाएगा इसमें बी। विश्व रक्तदान दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व रक्तदान दिवस जो है मनाया जाता है, आपको भी चयन करना है, तो चौदह जून को मनाया जाता है, तो ऑप्शन हो जाएगा इसमें डी। अब नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए, तो आपको इसमें चयन करना है। तो प्लाज्मा अनुसंधान संस्थान तो कहाँ है? गांधीनगर में है। और राष्ट्रीय समुद्री विज्ञान संस्थान कहाँ है? तो यह आपको पणजी गोवा में है। और केंद्रीय खाद्य प्रौद्योगिकी अनुसंधान संस्थान कहाँ है? तो यह मैसूर में है। और भारतीय मौसम विज्ञान संस्थान कहाँ है? तो यह दिल्ली में है। तो इस तरह से ऑप्शन हो जाएगा इसमें डी। पंचरात्र का संबंध किस धर्म से है? तो पंचरात्र का जो संबंध है वैष्णव धर्म से है, तो ऑप्शन हो जाएगा इसमें ए। अब नेक्स्ट देखिए, एकमात्र भारतीय जिसे रसायन के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया, तो यह प्रदान किया गया आपको वेंकट रमन रामकृष्ण को। यह प्रदान किया गया आपको दो ह-, ए, दो हज़ार नौ में किया गया। और सुब्रमण्यम चंद्रशेखर को जो है नोबेल पुरस्कार जो है उन्नीस सौ तिरासी में प्रदान किया गया। और हरगोविंद खुराना को नोबेल पुरस्कार उन्नीस सौ अड़सठ में दिया गया। भारतीय नौसेना की पहली महिला पायलट लेफ्टिनेंट शिवांगी स्वरूप बनी है, वे किस राज्य की रहने वाली हैं? तो यह रहने वाली हैं आपको बिहार की, ऑप्शन हो जाएगा ए। स्मरणीय तथ्य दिया गया है तो इसको देखते हैं। ऋग्वेद तो यह सबसे प्राचीन वेद है और जो इसका निर्माण हुआ था आपको 1500 ईस्वी पूर्व से लेके एक हज़ार ईस्वी पूर्व के बीच में ऋग्वेद का निर्माण हुआ था। इस वेद के ऋचाओं को पढ़ने वाले को होत्री कहा जाता है। ऋग्वेद के तीसरे मंडल में गायत्री मंत्र की उल्लेख है, गायत्री मंत्र का, और इसकी जो रचना है विश्वामित्र ने किया है। और गायत्री मंत्र जो है सविता देवता, यानी कि उस समय सविता देवता अर्थात सूर्य को समर्पित है। इस वेद के दसवें मंडल में चार वर्ण ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र का उल्लेख है। यह दसवें मंडल में वर्णित है। इस वेद के नौवें मंडल में सोम देवता का उल्लेख किया गया है और चार वर्णों की जो व्यवस्था है ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र जो है यह ऋग्वेद के दसवें मंडल में वर्णित है और बहुत विवादित बात यह है। इस वेद में इंद्र के लिए 250 एवं अग्नि के लिए 200 ऋचाओं यानी कि श्लोकों का रचना की गई है। गोत्र शब्द का सर्वप्रथम उल्लेख इसी वेद में किया गया है। इस वेद में गाय के लिए अघन्य शब्द का प्रयोग किया गया है, यानी कि न मारे जाने योग्य, और जो मारता था गाय को उसको देश से निकालने की सजा और मृत्युदंड की तक की सजा दी जाती थी। यजुर्वेद, इसके ऋचाओं को पढ़ने वाले को अधर्व्यु कहा जाता है। यजुर्वेद के यज्ञ के नियमों एवं विधि विधानों का संकलन मिलता है यजुर्वेद में। और इस वेद में बलिदान विधि का भी उल्लेख है। बलिदान का मतलब जैसे कि आपको बछड़ा हो गया, बकरी हो गया, उसको बलि दिया जाता है, काटा जाता है, मतलब एक सामूहिक धर्म स्थल पर, तो उसी को कहा जाता है बलिदान विधि। यह गद्य एवं पद्य दोनों में लिखा हुआ है यजुर्वेद।
सामवेद, इसके ऋचाओं को पढ़ने वाले को उद्गात्री कहा जाता है सामवेद के। और सामवेद की जो रचना है आपको सतवीं शताब्दी में हुई थी। सामवेद की रचना कब हुई थी? तो यह सतवीं शताब्दी में हुई थी। इस वेद को भारतीय संगीत का जनक भी कहा जाता है। अथर्ववेद, इस वेद में सर्वप्रथम औषधि का उल्लेख मिलता है। असर अथर्ववेद में औषधि का आपको उल्लेख मिलता है। इसमें सभा एवं समिति को प्रजापति प्रजापति की दो पुत्रियां कहा गया है, इसका वर्णन है आपको अथर्ववेद में। वेदों की संख्या कितना है? तो वेदों की संख्या चार है, वही हो जाएगा ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद। वेदांग की संख्या कितना है? तो छः है, वेदांगों की संख्या छः है। और पुराणों की संख्या जो है, पुराणों की संख्या अठारह है। और उपनिषदों की संख्या कितना है? तो उपनिषद की संख्या है आपको एक सौ आठ है। अब इसमें हम लोग देखते हैं आपको चौथा सेट में, तो भारत में पर्यावरण संरक्षण अधिनियम कब पारित किया गया था? तो यह पारित किया गया था आपको उन्नीस सौ छियासी में। और वन संरक्षण अधिनियम जो है उन्नीस सौ अस्सी में पारित किया गया था। <coughs> निम्नलिखित में से कौन एक कृत्रिम परितंत्र है? तो कृत्रिम परितंत्र हो जाएगा वहीं बगीचा, समुद्र एवं वन और झील जो है प्राकृतिक परितंत्र हैं। निम्नलिखित में से कौन सर्वाधिक ग्रीन हाउस इफेक्ट करती है? तो ग्रीन हाउस जो इफेक्ट करती है जलवाष्प करती है, लेकिन ध्यान रखना है सी ओ टू या मीथेन यह भी ग्रीन हाउस गैस है, लेकिन सबसे अधिक प्रभावित जो है जलवाष्प से होती है। इससे क्या होता है कि जैसे कि ये पृथ्वी हो गया और पृथ्वी के आसपास यह जो है मीथेन, जलवाष्प, सी ओ टू को मात्रा जब हो जाता है तो सूर्य की जो किरणें आती है तो आती तो है ठीक है, लेकिन वापस जाती है तो इसके जो ऊष्मा को इसमें सोख लिया जाता है। सोखने से क्या होता है कि भूमंडलीय तापन मतलब कि बढ़ जाता है, जिसके वजह से यहाँ ग्लेशियर है, यहाँ ग्लेशियर पिघल के जल स्तर बढ़ेगा तो आसपास के जो <clears throat> देश हैं जैसे कि आपको न्यूयॉर्क हो गया, इंडोनेशिया हो गया, चेन्नई हो गया, मुंबई हो गया, यह प्रभावित होंगे। अब नेक्स्ट देखिए, भारत के मुख्य भूमि का दक्षिणतम बिंदु कौन है? तो भारत के जो मुख्य भूमि का दो दक्षिणतम बिंदु है यह कन्याकुमारी है। कहाँ है? तमिलनाडु में है। और यह आठ डिग्री चार मिनट है, आठ डिग्री चार मिनट यह उत्तरी अक्षांश है। लेकिन भारत का जो सबसे दक्षिणतम बिंदु है वह इंदिरा पॉइंट है। इंदिरा पॉइंट कहाँ है? तो यह आपको लक्ष्य इधर आपको अंडमान निकोबार में है, लक्ष्य मतलब कि अंडमान निकोबार में है। ये लक्षद्वीप तो यहाँ हो गया। वह कितना दूरी पर है इंदिरा पॉइंट? तो आपको छः डिग्री चार पाँच मिनट है यह इंदिरा पॉइंट। इंदिरा पॉइंट को आपको पिग्मेलियन पॉइंट, पार्सन पॉइंट भी कहा जाता था। पहले इसका नाम था इंदिरा पॉइंट, जो है उन्नीस सौ पचासी में इसका नाम बदल दिया गया, पिग्मेलियन पार्सन पॉइंट को इंदिरा पॉइंट कर दिया गया।
भारत में किस प्रकार का वन सर्वाधिक भाग में पाया जाता है? तो सर्वाधिक भाग में पाया जाता है उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन भारत के सर्वाधिक भाग में पाया जाता है। और भारत में जो वन है कितना प्रतिशत है वन? तो आपको इक्कीस दशमलव इकहत्तर प्रतिशत जो है वन है। इक्कीस दशमलव इकहत्तर प्रतिशत क्या है? वन है। और वन और वृक्ष मिलाकर कुल कितना है, कितना प्रतिशत है? तो चौबीस दशमलव आपको बासठ प्रतिशत है। कितना है? चौबीस दशमलव बासठ प्रतिशत है। निम्नलिखित कथनों में से कौन सही है? तो इसमें सही कथन का चयन करना है। तो हिमालय के पश्चिमी भाग की अपेक्षा पूर्वी भाग में अधिक विविधता पाई जाती है, तो बिल्कुल सही है। तो इस तरह से इसमें ऑप्शन हो जाएगा ए, ऑप्शन हो जाएगा इसमें ए। अब नेक्स्ट देखिए, अरब सागर में गिरने वाली भारत की सबसे बड़ी प्रायद्वीपीय नदी कौन है? तो सबसे बड़ी जो प्रायद्वीपीय नदी है तो यह अरब सागर हो गया, तो यह हो जाएगा आपको नर्मदा नदी। नर्मदा नदी जो भ्रंश घाटी से या रिफ्ट घाटी से बहती है। नर्मदा नदी का जो उत्पत्ति है अमरकंटक का पठार है। चाय की खेती के लिए निम्न में कौन सी मिट्टी सबसे उपयुक्त होती है? तो चाय की खेती के लिए जो अम्लीय मिट्टी होती है, और अम्लीय मिट्टी को जो मतलब कि कृषि योग्य बनाने के लिए इसमें चूना का प्रयोग किया जाता है, और क्षारीय मिट्टी को कृषि योग्य बनाने के लिए इसमें जिप्सम का प्रयोग किया जाता है, जिप्सम का प्रयोग किया जाता है। इस बात को ध्यान रखेंगे। और भारत में सबसे अधिक जो पाई जाती है जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है। अब नेक्स्ट देखिए, मानसून निर्वर्तन होता है। तो मानसून जो निर्वर्तन होता है उत्तर पश्चिम भारत से बंगाल की खाड़ी, कहने का मतलब जो हो गया मानसून निर्वर्तन कि यह जो भाग है, यह भाग यहाँ से आपको पश्चिमी विक्षोभ से जो मानसून आती है, मतलब कि ठंडे समय में सितंबर के समय में आती है, तो इस तरह से करते करते यहाँ बंगाल की खाड़ी जब यहाँ से रिटर्न होती है तो इस तरह से आती है। तो यहाँ कहते शीत ऋतु में सबसे अधिक भारत में वर्षा कहाँ होता है? तो यह होता है आपको तमिलनाडु में। कहाँ होता है? यहाँ तमिलनाडु में होता है। लेकिन किस, किस <clears throat> आपको मानसून से होता है? तो पश्चिमी विक्षोभ से होता है। यहीं आता है तो पश्चिमी विक्षोभ से। यहाँ बारिश नहीं होता है दक्षिण पश्चिम मानसून से। क्यों? क्योंकि यहाँ आपको सह्याद्री है, पश्चिमी घाट है, और इसकी जो औसत ऊंचाई है 1200 मीटर है। तो इधर से मानसून जाती है तो यहाँ पड़ता है थाल घाट, भोर घाट, पाल घाट पड़ता है। तो यहाँ आपको वृष्टि छाया प्रदेश में पड़ता है, इसलिए वहाँ बारिश नहीं होती है। इस बात को ध्यान, इधर से करते हुए इधर चली जाती है, इधर चली जाती है, इधर, फिर इधर अरावली को होते हुए राजस्थान, तो इधर वर्षा होती है, लेकिन यहाँ ही बारिश नहीं होती है, यानी कि दीपक तले अंधेरा। वेनेजुएला की राजधानी कहाँ है? तो वेनेजुएला की जो राजधानी है काराकास है, ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखिए, निश्चित रूप से एक वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि लाइक करने से हमारा मोटिवेशन बढ़ता है। कमेंट भी कर कीजिएगा।
निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? तो इसमें कह रहा है कि सुमेलित नहीं है, तो क्या है? चक्रवात, यानी कि चक्रवात कहा जाता है भारत में, और टाइफून जो है चक्रवात कहा जाता है चीन में, और विली विली जो चक्रवात है ऑस्ट्रेलिया में कहा जाता है, और बागियो जो चक्रवात है फिलीपींस में कहा जाता है, अमेरिका में नहीं कहा जाता है, अमेरिका में नहीं कहा जाता। चीनुक कह सकते हैं कि चीनुक जो है <coughs> अमेरिका रॉकी पर्वत के पूर्वी ढालों में चलती है। कोरल रीफ या प्रवाल भित्ति मुख्यतः कहाँ पाई जाती है? तो यह पाई जाती है आपको कर्क एवं मकर रेखा के बीच में। कोरल रीफ के लिए आपको तापमान होना चाहिए, और सबसे बड़ा जो प्रवाल भित्ति है ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी तट पर है, उत्तर पूर्वी तट पर है, ग्रेट बैरियर रीफ है। अब नेक्स्ट देखिए, स्वर्ण सिंह समिति का संबंध है, तो स्वर्ण सिंह समिति का संबंध है मूल कर्तव्यों से। हालांकि आपको ध्यान रखना है कि मूल कर्तव्य जो बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में जोड़े गए, लेकिन जो स्वर्ण सिंह समिति थी पूरे बयालीसवां संविधान संशोधन ही स्वर्ण समिति, स्वर्ण सिंह समिति के सिफारिश पर लाई गई थी। उसमें एक बात यह भी हो गया, तो हम कह सकते हैं जिसे कहेंगे कि अखंडता समाजवाद शब्द <clears throat> किस समिति की सिफारिश पर जोड़ा गया, तो स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर जोड़ा गया, क्योंकि यह बयालीसवां संविधान संशोधन स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर ही लाया गया था। अब नेक्स्ट देखिए, न्यायोचित एवं मानवोचित कार्य दशाओं तथा मातृत्व सहायता के लिए उपबंध संविधान के किस अनुच्छेद में किया गया है? तो यह अनुच्छेद में किया गया है, अनुच्छेद बयालीस में किया गया है। <clears throat> और अनुच्छेद तैंतालीस में किया किया गया है, तो यह कुटीर उद्योग के संबंध में वर्णन है इसका। और अनुच्छेद उनतालीस के घ में है समान काम के लिए समान वेतन, यह राज्य के नीति निर्देशक तत्व में है। अब नेक्स्ट देखिए, भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के संबंध में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। तो इसमें ध्यान रखना है कि इसके कार्यकाल छः वर्ष या बासठ वर्ष जो भी पहले होगा पूरा होगा। यह राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत अपने पद धारण करने की इच्छा अनुसार। इसके वेतन एवं अन्य सेवा शर्तें राष्ट्रपति द्वारा निर्धारित होती है, सभी सही हैं। और नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक का जो <clears throat> अनुच्छेद है एक सौ अड़तालीस में है, उनचास में इनके कर्तव्य हैं। अब नेक्स्ट देखिए, राज्यों में मुख्यमंत्री समेत मंत्रियों की अधिकतम संख्या विधानसभा की कुल सदस्य संख्या के कितने प्रतिशत से अधिक नहीं होनी चाहिए? तो यह नहीं होनी चाहिए, आपको ध्यान रखना है पंद्रह प्रतिशत से। तो यह इक्यानवां संविधान संशोधन दो हज़ार तीन द्वारा यह उपबंध किया गया, यानी मुख्यमंत्री या प्रधानमंत्री को मिलाकर पंद्रह प्रतिशत से अधिक नहीं होना चाहिए। संसद में पंद्रह प्रतिशत से अधिक नहीं होना चाहिए प्रधानमंत्री को मिलाकर, और राज्य विधानमंडल में भी पंद्रह प्रतिशत से नहीं होना चाहिए मुख्यमंत्री को मिलाकर। रीट जारी करना उच्चतम न्यायालय के किस क्षेत्राधिकार में आता है? तो रीट जारी करना जो आता है आपको न्यायादेश क्षेत्राधिकार में, तो ऑप्शन हो जाएगा इसमें बी। दल बदल अधिनियम संबंधी संशोधन कब पारित किया गया? तो यह पारित किया गया पचासी में और बावनवां संविधान संशोधन। सर्वप्रथम प्रत्यक्ष चुनाव का प्रावधान निम्नलिखित में से किस अधिनियम द्वारा किया गया? तो यह किया गया आपको भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस के द्वारा। उस समय चेम्सफोर्ड का शासनकाल था।
प्रधानमंत्री का राष्ट्रपति को सूचनाएं प्रदान करने संबंधी कर्तव्यों का उल्लेख है, तो यह उल्लेख है आपको अनुच्छेद अठहत्तर में। निम्नलिखित में कौन सा देश प्रातःकाल शांति की भूमि यानी कि land of the morning morning calm के नाम से जाना जाता है? तो यह जाना जाता है, आपको ध्यान रखना है, दक्षिण कोरिया को। दक्षिण कोरिया को। जापान को जो है आपको उगते हुए सूर्य का देश कहा जाता है, जापान को। अब नेक्स्ट देखिए, विश्व जल संरक्षण दिवस मनाया जाता है, तो विश्व जल संरक्षण दिवस 22 मार्च को मनाया जाता है। 11 जुलाई को विश्व जनसंख्या दिवस मनाया जाता है। 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है और 28 फरवरी को मनाया जाता है विज्ञान दिवस। स्वदेशी एवं बहिष्कार आंदोलन का अनुमोदन कांग्रेस के किस अधिवेशन में हुआ? तो कांग्रेस के अधिवेशन में हुआ, आपको ध्यान रखेंगे। स्वदेशी एवं बहिष्कार आंदोलन का अनुमोदन कांग्रेस के किस अधिवेशन में हुआ? तो यह बनारस अधिवेशन उन्नीस सौ पाँच में हुआ। इसकी जो अध्यक्षता है गोपाल कृष्ण गोखले के द्वारा की गई थी। कांग्रेस की कार्य समिति में भारत विभाजन का प्रस्ताव कब पारित किया गया था? तो भारत विभाजन की प्रस्ताव जो है चौदह जून उन्नीस सौ सैंतालीस को पारित किया गया था। संविधान सभा की प्रथम बैठक का आयोजन किस गवर्नर जनरल के द्वारा किया गया? तो यह किया गया आपको लॉर्ड वेवेल के द्वारा, तो ऑप्शन हो जाएगा इसमें बी। मंगल पांडे ने प्रथम भारतीय स्वतंत्रता संग्राम की शुरुआत की। इसके उपरांत ब्रिटिश सरकार द्वारा उन्हें कब फांसी दी गई? तो उन्हें जो फांसी दी गई ध्यान रखेंगे आठ अप्रैल अठारह सौ सत्तावन ईस्वी को, तो ऑप्शन हो जाएगा सी। बहावी आंदोलन का प्रमुख क्षेत्र नहीं रहा, तो बहावी आंदोलन का असम जो नहीं था तो बंगाल संयुक्त प्रांत था। पुस्तक एरिया ऑफ डार्कनेस के लेखक, डार्कनेस के लेखक कौन है? तो इसके जो लेखक हैं बी एस नायपाल हैं। सूची वन को सूची टू से मिलान करना है, तो इसमें आपको चयन करना है, ध्यान रखेंगे। सबसे पहले इसे प्रश्नों में जो आता है उसी का आपको मिलान करना है। तो सूरत की संधि, तो सूरत की संधि जो है आपको ध्यान रखेंगे, ए, सूरत की जो संधि है कब हुई थी? तो यह हुई थी आपको सूरत की संधि हुई थी सत्रह सौ पचहत्तर में। सूरत की संधि कब हुई थी? सत्रह सौ पचहत्तर में। और पूना की संधि कब हुई थी? तो पूना की संधि जो है अठारह सौ सत्रह में हुई थी। और पुरंदर की संधि कब हुई थी? तो पुरंदर की संधि जो है सोलह सौ पैंसठ में हुई थी। और देवगांव की संधि जो है आपको वहीं अठारह सौ तीन में हुई थी। सूरत की संधि सत्रह सौ पचहत्तर, पुरंदर की संधि अठारह सौ सत्रह और पूना की संधि अठारह सौ सत्रह और पुरंदर की संधि सोलह सौ पैंसठ और देवगांव की जो संधि है अठारह सौ तीन में। तो इस तरह से ऑप्शन हो जाएगा उनतीस का सी। अब नेक्स्ट देखिए, अब नेक्स्ट देखते हैं, वीडियो को लाइक निश्चित रूप से कर दीजिएगा, लाइक करने में आपको कोई। निम्नलिखित में से किस ग्रंथ से गुप्त काल के बारे में जानकारी मिलती है? तो यह जानकारी मिलती है मृच्छकटिकम। मृच्छकटिकम का लेखक जो है शूद्रक हैं। कौन है? शूद्रक। और इसका जो अर्थ होता है मृच्छकटिकम का मिट्टी का खिलौना। कलिंग शासक खारवेल किस धर्म का अनुयायी था? तो यह अनुयायी था जैन धर्म का। अब नेक्स्ट देखिए, भीतरी स्तंभ अभिलेख किस शासक से संबंधित हैं? तो भीतरी स्तंभ अभिलेख स्कंदगुप्त से संबंधित है और हूणों का आक्रमण जो है इसी के समय में हुआ था। दक्षिण भारत में स्थित कैलाशनाथ मंदिर किस शासकों के द्वारा निर्मित है? तो यह निर्मित है आपको पल्लव शासकों के द्वारा, तो ऑप्शन हो जाएगा इसमें बी। सिकंदर की मृत्यु के बाद भारत में अपनी गर्दन से दासता का जुआ उतार फेंका, साथ ही अपने गवर्नरों की हत्या कर दी। इस मुक्ति युद्ध का नायक सेंड्रोकोटस था। चंद्रगुप्त के विषय में यह किसने लिखा है? तो यह लिखा है आपको ध्यान रखेंगे एरियन ने लिखा है, तो ऑप्शन हो जाएगा इसमें बी। और सिकंदर की जो मृत्यु है 323 ईस्वी पूर्व, 323 ईस्वी पूर्व बेबीलोन में हुआ था और भारत में यह आक्रमण किया था, आपको ध्यान रखेंगे 326 ईस्वी पूर्व में। ध्वनि का प्रभाव मानव मस्तिष्क में संवेदन कितने समय तक रहता है? तो यह संवेदन रहता है आपको एक बटा दस सेकेंड। नेत्र में प्रवेश करने वाले प्रकाश की मात्रा का नियंत्रण निम्न में से किस अंग के द्वारा किया जाता है? तो यह किया जाता है आपको आइरिस के द्वारा, आइरिस के द्वारा। रक्त की अशुद्धियाँ किस अंग में जाकर छनती है? तो छाना जाता है यानी कि वृक्क के द्वारा, तो ऑप्शन हो जाएगा बी। रक्त कितना प्रतिशत भाग प्लाज्मा होता है? तो रक्त का जो है आपको 55 से 60 परसेंट भाग प्लाज्मा होता है। एक पौधे पर पुष्पन होने के लिए उत्तरदायी हार्मोन है, तो उत्तरदायी आपको जो हार्मोन है ध्यान रखेंगे तो इसमें हो जाएगा फ्लोरीजीन्स, यानी फ्लोरीजीन्स जो हार्मोन है ए, फूल को खिलने में मदद करता है, आपको फूल को खिलने में मदद करता है फ्लोरीजेंस, तो ऑप्शन हो जाएगा इसमें डी। इंद्रधनुष किसके कारण होता है? तो इंद्रधनुष जो बनता है आपको परावर्तन और अपवर्तन के कारण, तो ऑप्शन हो जाएगा डी। एक ही पदार्थ के अणुओं के बीच कार्यकारी आकर्षण बल को क्या कहा जाता है? तो यह कहा जाता है आपको सहसंजक बल, तो ऑप्शन हो जाएगा इसमें डी। किसी अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थ क्या कहलाते हैं? तो वह कहलाते हैं आपको अभिकारक, तो ऑप्शन हो जाएगा इसमें <clears throat> सी। क्षारक को जल में घोलने पर क्या मुक्त होता है? तो यह मुक्त होता है आपको ओ एच ओ एच ऋण आयन, तो ऑप्शन हो जाएगा इसमें ए। नींबू के रस का पीएच मान कितना होता है? तो दो पॉइंट दो होता है। नींबू के रस का पीएच मान दो पॉइंट दो होता है। बादल और वायुमंडल का तैरना किस कारण होता है? तो यह होता है आपको सयनता के कारण, सयनता के कारण होता है। कम घनत्व के कारण भी बादल तैरते हैं।
छाया में पनपने वाले पौधे को क्या कहते हैं? तो छाया में पनपने वाले पौधे को कहा जाता है सियोफाइट्स। छाया में पौधे जो पनपते हैं उन्हें सियोफाइट्स कहा जाता है। मेन रहीन अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा किन दो देशों के बीच में है? तो मेन रहीन जो सीमा है वो रूस और फिनलैंड के बीच में है। और रूस जो अलास्का है, रूस और जो अलास्का है, रूस जो है आपको साइबेरिया क्षेत्र का भाग है और अलास्का जो है उत्तरी अमेरिका का है। तो दो महाद्वीप हैं, इसको बेरिंग जो जल संधि है अलग करती है। जैव विविधता दिवस निम्नलिखित में से किस दिन मनाया जाता है? तो जैव विविधता दिवस जो मनाया जाता है बाईस मई को मनाया जाता है। और सत्रह मई को जो है आपको दूर संचार दिवस मनाया जाता है। दूर संचार दिवस मनाया जाता है सत्रह मई को। अब नेक्स्ट देखिए, राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन की शुरुआत किस वर्ष की गई है? तो यह की गई है आपको दो हज़ार सात में। भारत में मुद्रा स्फीति के प्राकलन का सबसे प्रचलित माप क्या है? तो जो सबसे प्रचलित माप है आपको ध्यान रखना है सीपीआई है, आपको सीपीआई। तो इस तरह से ऑप्शन हो जाएगा इसमें सी। अब इसमें स्मरणीय तथ्य दिया हुआ है, इसको हम लोग देखेंगे क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है। बौद्ध धर्म के संस्थापक कौन थे? तो गौतम बुद्ध, यानी कि महात्मा बुद्ध। गौतम बुद्ध का जन्म पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व लुम्बिनी नेपाल में हुआ था। इनकी मृत्यु चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व कुशीनारा उत्तर प्रदेश में हुई। इनके बचपन का नाम सिद्धार्थ था। गौतम बुद्ध के बचपन का नाम क्या था? सिद्धार्थ था। इनको छः वर्ष की कठिन तपस्या के उपरांत पैंतीस वर्ष की आयु में फल्गु नदी के किनारे ज्ञान प्राप्त हुई थी। फल्गु नदी गया में है। अब नेक्स्ट देखिए, बुद्ध ने अपना पहला उपदेश सारनाथ में दिया और सर्वाधिक उपदेश जो है आपको श्रावस्ती में दिया। जो पहला उपदेश दिए थे सारनाथ में उसे धर्म चक्र प्रवर्तन कहा जाता है। बौद्ध धर्म में आत्मा की परिकल्पना नहीं है, जबकि पुनर्जन्म की मान्यता है। बौद्ध संघ में सम्मिलित होने की न्यूनतम आयु कितना थी? तो पंद्रह वर्ष थी। गौतम बुद्ध ने आम्रपाली को सर्वसम्मति से स्त्री रत्न घोषित किया था। आम्रपाली जो है <clears throat> राज, वैशाली राज परिवार मतलब कि राज से संबंधित थी, नर्तकी थी और पहले, पहली जो महिला है यही भिक्षुणी बनी थी। सर एडविन अर्नाल्ड ने गौतम बुद्ध को एशिया का ज्योति पुंज यानी कि लाइट ऑफ एशिया कहा था। अब नेक्स्ट देखिए, अब इसमें है कि प्रथम संगतियां जो हुई थी यह कई एग्जाम में पूछे गए हैं, तो प्रथम द्वितीय तृतीय हो गया, तो इसको ध्यान रखना है कि प्रथम जो बौद्ध संगति हुई थी चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व और द्वितीय जो हुई थी तीन सौ तिरासी ईस्वी पूर्व और तृतीय जो बौद्ध संगति हुई थी दो सौ पचास ईस्वी पूर्व और चतुर्थ जो बौद्ध संगति हुई थी अंठावन ईस्वी में हुई थी, यानी ईस्वी के प्रथम शताब्दी में। तो अब इसमें यह स्थान कहाँ कहाँ हुई थी, तो इसको ध्यान रखना है कि रा बै पा कु, इसको पहला पहला अक्षर से याद करना है, रा बै पा कु, रा बै पा कु, यानी कि राजगिरी, ब से हो जाएगा वैशाली, पाटलिपुत्र कुंडवल में हुई थी। अब अध्यक्ष कौन कौन थे? तो म स मो, देखिए म स मो व, यही याद करना, म स मो व, म स मो व, यानी कि पहले में अध्यक्ष थे महाकश्यप, दूसरे में सबकामी, तीसरे में मोगलीपुत्र तीस थे और चौथे में जो थे वसुमित्र थे। और शासन काल किस शासक का था? तो इसको याद करना है अका अक, अका अक, अका अक हो जाएगा तो अ से हो जाएगा अजातशत्रु, क से कालाशोक, फिर उसके बाद अशोक, उसके बाद कनिष्क। जैन धर्म के संस्थापक जो थे ऋषभ देव थे, प्रथम आपको तीर्थंकर थे। जैन धर्म में 24 तीर्थंकर हुए हैं। जैन धर्म के 22वें एवं 23वें तीर्थंकर, तो 22वें तीर्थंकर अरिष्टनेमी थे और 23वें तीर्थंकर पार्श्वनाथ थे। महावीर स्वामी जैन धर्म के 24वें एवं अंतिम तीर्थंकर हुए। महावीर स्वामी का जन्म 540 ईस्वी पूर्व कुंडग्राम वैशाली में हुआ। महावीर स्वामी की मृत्यु चार सौ अड़सठ ईस्वी पूर्व में पावापुरी नालंदा में हुआ। महावीर के बचपन का नाम वर्धमान था। महावीर के बचपन का क्या नाम था? वर्धमान। इन्होंने 30 वर्ष की आयु में सन्यासी जीवन को स्वीकारा और 12 वर्ष की कठिन तपस्या के उपरांत ऋजुपालिका नदी के तट पर साल वृक्ष के नीचे ज्ञान प्राप्त हुआ। बुद्ध को जो है पीपल के वृक्ष के नीचे ज्ञान का प्राप्ति हुआ था। और जो 30 वर्ष की अवस्था में महावीर जो गृह त्याग किए थे और 29 वर्ष की अवस्था में महात्मा बुद्ध जो है गृह त्याग किए थे। महावीर ने अपने शिष्यों को 11 गणधरों में विभाजित किया। महावीर पुनर्जन्म एवं कर्मवाद में विश्वास रखते थे। स्याय यानी कि स्यादवाद और अनेकांतवाद संबंधित है जैन धर्म से। स्यादवाद का तात्पर्य शायद है भी और नहीं भी। प्रथम जैन भिक्षुणी थी तो चंपा थी। प्रथम जैन भिक्षुणी कौन थी? चंपा। और प्रथम बौद्ध भिक्षुणी कौन थी? तो उसमें थी आम्रपाली। दोनों ध्यान रखना है, आम्रपाली। महावीर की प्रथम अनुयायी थे तो उनके दो दामाद थे जामिल, वहीं उनके प्रथम अनुयायी थे। जैन संगतियां भी हुई है तो प्रथम जैन संगति 300 ईस्वी पूर्व में हुई है पाटलिपुत्र में, और इसकी दो अध्यक्षता किए थे स्थूलभद्र किए थे। और द्वितीय बौद्ध संगति हो 512 ईस्वी में, इसके बीच का अंतर कितना हो जाएगा? 800 साल का अंतर हो जाएगा, क्योंकि ईस्वी है और ईस्वी पूर्व है। द्वितीय बौद्ध संगति 800 साल बाद 512 ईस्वी में हुई वल्लभी, और क्षमा श्रवण इसकी अध्यक्षता किए थे। वल्लभी कहाँ है? गुजरात में। इस तरह से आपको बहुत सारगर्भित ढंग से समझा दिया गया। वीडियो को लाइक निश्चित रूप से कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, दोस्तों को शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।